हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं r s aggarwal जी की 9th Class Math की बुक है, एक्सरसाइज है seven C, lines and angles chapter का नाम है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कर रहे हैं हम। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या है वो ज़रा ध्यान से देखिए, समझिए। In the given figure A B parallel to C D, find the value of X. इसमें जो आपके सामने फिगर है, ये डायग्राम है, इसमें ए बी पैरेलल है किसके, सी डी के, सी डी ये तो इसको पीछे की तरफ भी बढ़ा रखा है, तो ए बी जो है वो फिर इसके भी पैरेलल होगी क्योंकि ये एक स्ट्रेट लाइन है। ठीक है, हमें इस एक्स की वैल्यू को पता करना है, तो बहुत ही सिंपल है, आसान है, ध्यान से समझिएगा। इसमें हम इस्तेमाल करेंगे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल की प्रॉपर्टी का। ये 75 डिग्री है तो ये एंगल भी 75 होगा, ये एंगल भी 75 होगा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल की वजह से, जो कि ये वाले होते हैं कि ये दोनों पैरेलल है तो ये दोनों Angles बराबर होंगे, कॉरस्पॉन्डिंग Angles. अगर मैं इसको इस प्रकार से कर दूं तो फिर ये वाला एंगल आ गया और ये वाला एंगल हमें दे रखा है, ये दोनों बराबर होंगे कॉरस्पॉन्डिंग Angles. ठीक, ये इसके बराबर होगा। तो फिर एक्सटीरियर ट्रायंगल की एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे। एक्सटीरियर एंगल ये वाला है, ये इन दोनों एंगलों के जोड़ के बराबर होगा। Linear equation in one variable आ जाएगी, उसे फिर हम एक्स की वैल्यू निकाल देंगे। ठीक है, तो दो चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, एक लाइनों की कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स की प्रॉपर्टी का, दूसरा ट्रायंगल के अंदर एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी का। क्लियर? तो देखिए सॉल्यूशन को ध्यान से समझिएगा, कैसे लिखेंगे इसको वो देखिए। Because ए बी पैरेलल है सी डी के एंड ट्रांसवर्सल कौन सी है, ये है, जो कि इन दोनों को अलग अलग पॉइंटों पे ज्वाइन कर रही है, यहाँ पर और यहाँ पर। ए बी को ए पर ज्वाइन कर रही है और सी डी को सी पर ज्वाइन कर रही है, and A C is transversal. तो इस वजह से क्या होगा, इसको नाम हम अपनी तरफ से देंगे वन और इसको नाम देते हैं टू, इसकी जरूरत पड़ेगी, इसको नाम देते हैं थ्री, इसकी भी जरूरत है। एंगल वन बराबर होगा एंगल थ्री के, कारण कोरस्पॉन्डिंग Angles, और एंगल थ्री तो सेवेंटी फाइव के बराबर है, ये गिवन है। ठीक है, आप चाहे तो पहले लिख सकते हैं कि जो Angles आपको दे रखे हो। क्लियर है? आप ये लिख दीजिए यहाँ पे इन द फिगर, फिगर के अंदर डायग्राम फिगर जो भी आप लिखें, तो ये हो गया सेवेंटी फाइव डिग्री एंगल वन भी। अब इन ट्रायंगल ये सी है पॉइंट सी एफ ई, या कोई भी नाम दे सकती हैं, ई एफ सी या एफ सी ई, ठीक है। तो मैंने लिया नाम सी एफ ई, क्लियर हुआ। तो इस ट्रायंगल के अंदर एंगल, इसको नाम दिया गया था वन। एंगल वन जो है, इसको सी को बाहर लिख देते हैं, कंफ्यूजन हो तो। एंगल वन है, एंगल टू और एंगल एक्स के बराबर होगा। याद रखिएगा ट्रायंगल के अंदर तीन एंगल आपके सामने है, एक एंगल ये है, एक एंगल ये है और एक एंगल ये है। इसका एडजेसेंट एंगल होना चाहिए, वो ही एक्सटीरियर एंगल होगा। एक लाइन को बढ़ाए और जो तीसरा एंगल है उसके, उसका एडजेसेंट, उसके तुरंत बाद जो आ रहा है उस स्ट्रेट लाइन के ऊपर, तो इसका तुरंत बाद ये वाला एंगल आ रहा है इस एरो से और एक साइड से बनता हो, ठीक है। तो ये वाला एंगल क्लियर हुआ। इसी तरीके से मैं अगर आपको और अच्छे से क्लियरली बताना चाहूँ तो ज़रा देखिए, मैं इसको बढ़ा देता हूँ और इस आर्म के साथ में ये वाला एंगल जो है ये एडजेसेंट हुआ, सॉरी ये जो एंगल है ये एक्सटीरियर एंगल हुआ, और इसका जोड़ मतलब जो ये एंगल है ये इन दोनों के जोड़ के बराबर होगा। क्लियर है वैसे। तो एंगल वन है बराबर हुआ एंगल टू प्लस एक्स के, जिसमें एंगल वन हम निकाल चुके हैं सेवेंटी फाइव डिग्री है, एंगल टू थर्टी डिग्री गिवन है, एक्स निकालना है, वेरिएबल हो गया, linear equation in one variable आ गई, इसे हम सॉल्व कर लेंगे। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, थर्टी लेफ्ट में जाएगा, माइनस हो जाएगा, सेवेंटी फाइव माइनस थर्टी, तो कितनी आई, सेवेंटी फाइव में से थर्टी को माइनस करें, five, seven minus three four, forty five आ गया। एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव डिग्री आई, यही आपका <clears throat> आंसर हो गया। समझ में आया आपको? वेरी गुड। तो अब आपने क्या करना है, आपने करना है वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब अगर अब तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, और अगर कर दिया तो thank you very much. Share कीजिए अपने दोस्तों से ताकि वो भी इससे फायदा ले। इसके कमेंट कीजिए अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, बेल आइकन बटन को दबाना मत भूलिएगा, साथ साथ ऑल पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो thank you students for watching your own video in the next video में, जिसमें हम करेंगे next solution. Always have a great time, bye.